हेलो बच्चों, मैं Rk Sagar स्वागत करता हूं आपका एक और नई वीडियो में। तो बच्चों, क्लास ट्वेल्थ की केमिस्ट्री जो चैप्टर फोर्थ है उसका रासायनिक बलगतिकी, उसका है ये तीसरा वीडियो। ओके, अगर आपने इससे पहले की जो दो वीडियो हैं वो नहीं देखी है तो बच्चों उन सभी की प्लेलिस्ट बन चुकी है, आप प्लेलिस्ट में जाकर उन दोनों वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ उन दोनों वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप वहां से भी हमारी वीडियो देख सकते हैं। ओके, और अगर आप आज की हमारी क्लास देख रहे हैं तो अगर आप पहली जो वीडियो है दो उन्हें देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगी। ओके, तो चलिए देखते हैं कि जो तीसरा टॉपिक आज का हमारा वीडियो तीन में abhikriya ki tatkshnik dar. ओके, या आपको पता दर को हम वेग भी कहते हैं। ओके, तो abhikriya ki tatkshnik dar या वेग क्या होती है? ओके, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं instantaneous rate of a reaction, और इसे हम प्रदर्शित करेंगे आर इंस से। आर इंस का मतलब है इंस्टेंटेनियस। ओके, तो आर से मतलब आपको पता ही होता है क्या है, रेट यानी कि दर। ओके, तो होती क्या है, किसी निश्चित क्षण पर, किसी निश्चित क्षण पर अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में की सांद्रता में जो परिवर्तन होता है उससे अभिक्रिया की tatkshnik dar कहते हैं। ओके, और tatkshnik dar का मात्रक भी वही है जो अभिक्रिया की दर का मात्रक था। इसके अलावा अभिक्रिया की औसत दर का भी मात्रक वही होगा जो अभिक्रिया की दर का मात्रक था। मैं पहले वाली वीडियो में जो वीडियो बनी थी उसमें सब कुछ बता चुका हूँ, समझ में आया। तो किसी निश्चित क्षण पर अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में जो परिवर्तन होता है उससे अभिक्रिया की हम tatkshnik dar कहते हैं। अब आपके मन में आ रहा होगा सर ये निश्चित क्षण क्या है, निश्चित क्षण पर, तो बच्चों निश्चित क्षण पर का मतलब है, जैसे मैं कहूँ दो घंटे दस मिनट पर रिएक्शन कितनी हुई है, क्या कहा मैंने, दो घंटे दस मिनट पर या पाँच घंटे छः मिनट पर रिएक्शन कितनी हो चुकी है। ओके, तो निश्चित क्षण पर अभिकारक के उत्पाद की सांद्रता में जो परिवर्तन होगा उसे हम क्या कहेंगे, abhikriya ki tatkshnik dar कहेंगे। ओके, तो इसमें कोई हम समयांतराल की बात नहीं कर रहे। जैसे मैं कह रहा हूँ कि दो घंटा दस मिनट में रिएक्शन कितनी हुई, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कह रहा हूँ दो घंटा दस मिनट पर। तो बच्चों डेफिनेशन क्या होगी, किसी निश्चित क्षण पर अभिकारक के उत्पाद की सांद्रता में जो परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं, abhikriya ki tatkshnik dar. तो इसका फॉर्मूला या सूत्र आप लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, आर इंस्टेंट एन, ऐसा इसका मतलब, लेकिन हम शॉर्ट में लिखेंगे आर इंस बराबर होगा D C upon D T. Okay, ये हो जाएगा फॉर्मूला, जहां डी सी क्या है, जहां डी सी बराबर है सांद्रता में परिवर्तन। ओके, अभिकारक के उत्पाद की सांद्रता में जो परिवर्तन है, डी सी का मतलब है ये। ओके, और डी टी क्या है, निश्चित क्षण, क्या है, निश्चित क्षण। ओके, समझ में आ गया। तो बच्चों पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो बच्चों ये थी आज की हमारी क्लास। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी क्लास समझ ज़रूर आई होगी। अगर आपको हमारी क्लास बहुत अच्छे से समझ आ रही है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने सभी साथियों में शेयर करें। तो दोस्तों मिलते हैं हम एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखिए और सुरक्षित रहिए।